हेलो, नमस्कार, जय हिंद। हम लोग इजराइल के बारे में थोड़ा सा देखने वाले हैं। ये देखने वाले हैं कि इजराइल इतना अत्याचार कर रहा है, लेकिन फिर भी पूरी दुनिया देखती रह गई है और पूरी दुनिया उस पर एक्शन क्यों नहीं ले रही है। यूएनओ क्या कर रहा है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन इत्यादि जो भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है वो क्या कर रहे हैं, क्यों नहीं बोल पा रहे हैं। तो इसके बारे में हम लोग थोड़ा समझने का प्रयास करेंगे। हम कई दिनों से इस पर रिसर्च कर रहे थे तो कुछ पॉइंट्स निकल कर आए हैं सामने। ये पूरी दुनिया का मैप है। इस दुनिया के मैप में इजराइल का कहीं नाम और निशान आपको नहीं दिख रहा है। इजराइल इतना छोटा देश है, यहाँ इजराइल है। तो ये पूरी दुनिया का मैप है। इसी को इतने पार्ट को हम लोग बड़ा करते हैं, जूम करते हैं और जूम करने पर हमें ये मिला। यहाँ पर है इजराइल, ये इजराइल है, ये आपको रेड कलर का दिख रहा है इजराइल, ये इजराइल है। इधर इजिप्ट है, ये लेबनान है यहाँ पर, और ये जॉर्डन, ये वाला जॉर्डन है। इसको जूम करते हैं, इतने पार्ट को जूम करते हैं तो फिर हमें ये मिलता है। ये इजराइल है, पीले वाला इजराइल है, ये वाला palestine है, इधर लेबनान, इधर सीरिया और इधर जॉर्डन। ये इजराइल का मैप है। इतना छोटा देश है इजराइल। इधर Gaza strip है, ये वाला Gaza strip है और ये वाला West bank है, दोनों palestine है। और पीला वाला जो एरिया है वो इजराइल का एरिया है। इजराइल की नागरिकता के बारे में कुछ थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। इसको पढ़ने से पहले इसके बारे में जानकारी लेना आवश्यक है। इजराइल की नागरिकता, हमारे पास भारत में नागरिकता के लिए भाग दो है, संविधान का भाग दो, जिसमें आर्टिकल नाइन कहता है कि अगर कोई व्यक्ति किसी अन्य देश की नागरिकता लेता है तो उसकी भारतीय नागरिकता स्वतः ही समाप्त हो जाती है। लेकिन इजराइल के पास ऐसा नहीं है। इजराइल कहता है कि दुनिया के प्रत्येक यहूदी को इजराइल में प्रवास करने और इजरायली नागरिकता बनने, नागरिक बनने का अप्रतिबंध अधिकार है। यानी कि अगर कोई यहूदी है और वो दुनिया में कहीं भी रह रहा हो, किसी भी देश में रह रहा हो, वो इजराइल का नागरिक है। इनका इसका मतलब सीधा सही हुआ कि वो दुनिया में कहीं भी रह रहा हो, इजराइल का इनडायरेक्ट रूप से वो नागरिक है और इजराइल कभी भी आ सकता है, कभी भी जा सकता है, निवास कभी भी कर सकता है, कोई प्रतिबंध उस पर नहीं है। यह है बिल गेट्स और ये स्टीव बाल्मर। इनकी कंपनी है माइक्रोसॉफ्ट और माइक्रोसॉफ्ट का सॉफ्टवेयर है विंडोज। विंडोज आप दुनिया में जितने भी कंप्यूटर देखेंगे ना, लगभग 90 परसेंट केसेज में यही होता है कि अधिकांश कंप्यूटर में विंडोज का सॉफ्टवेयर लगा होता है, चाहे विंडोज का कोई भी वर्जन हो, विंडोज सेवन हो, विंडोज एट हो, एट पॉइंट वन हो, विंडोज टेन हो, विंडोज इलेवन हो, या कोई भी वर्जन हो, लेकिन उसमें अधिकांश संभावना है कि विंडोज ही चलता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ विंडोज ही चलता है, उबुंटू सुबुंटू इत्यादि भी चलते हैं, लेकिन अधिकांश में विंडोज चलता है। विंडोज है माइक्रोसॉफ्ट का, माइक्रोसॉफ्ट है स्टीव बाल्मर का, और स्टीव बाल्मर एक यहूदी हैं। और अभी मैंने बताया कि यहूदी अगर कोई कहीं भी है तो इजराइल का नागरिक है।
एक कंपनी है इंटेल। इंटेल एक कंपनी है जो प्रोसेसर बनाती है। कंप्यूटर के लिए सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है प्रोसेसर। जिस प्रकार से शरीर के लिए महत्वपूर्ण सबसे भाग होता है मस्तिष्क, क्योंकि मस्तिष्क ही पूरे शरीर को कंट्रोल करता है, उसी प्रकार से कंप्यूटर के लिए सबसे महत्वपूर्ण होता है ये प्रोसेसर। और प्रोसेसर ही पूरे कंप्यूटर कंट्रोल करता है। और प्रोसेसर बनाने में सबसे अग्रणी कंपनी है इंटेल। अधिकांश कंप्यूटर में इंटेल का ही प्रोसेसर यूज होता है। और भी प्रोसेसर होते हैं जैसे एम डी एम डी हो, ए एम डी, एम डी हो गया, लेकिन अधिकांश कंप्यूटर में प्रोसेस आदमी लगाता है प्रोसेसर इंटेल का। इंटेल का बहुत अच्छा प्रोसेसर आता है। और इंटेल कंपनी जो है ये स्टीव बाल्मर की है, यानी कि यहूदी की है। और इंटेल में टॉप टॉप पोस्ट पर जो है कि लगभग थर्टी लाख लाख कर्मचारी जो है यहूदी ही हैं। और यहूदी का सबसे बड़ा रिसर्च सेंटर, सॉरी इंटेल का सबसे बड़ा रिसर्च सेंटर भी यहाँ इजराइल में ही अवस्थित है। आप किसी भी कंप्यूटर का, चाहे एचपी, चाहे एसर टच वैसर, चाहे सोनी, डेल, मैक, लिनोवो या कोई भी आप कंप्यूटर लेंगे तो इसमें अधिकांश संभावना होती है इंटेल के प्रोसेसर होगा और अधिकांश संभावना है कि सॉफ्टवेयर होगा विंडोज का। तो विंडोज यानी कि सॉफ्टवेयर भी उनका और हार्डवेयर भी उनका, दोनों उनका यहूदी का। और यहूदी किसके? इजराइल के। तो इस इसलिए इस पूरी दुनिया अधिकांश लोग इजराइल से डरते हैं। आगे देखते हैं कैसे कैसे। ये है ग्राफिक्स। अगर थोड़ा सा अच्छी क्वालिटी का कंप्यूटर आपको बनाना है तो आपको ग्राफिक्स की जरूरत हो, जैसे वीडियो एडिटिंग के लिए, वीडियो मिक्सिंग के लिए, लाइव स्ट्रीमिंग के लिए या गेमिंग के लिए, ये सब आप कंप्यूटर बनवाने हैं तो इसके लिए इसकी जरूरत पड़ती है। डिस्प्ले देने के लिए इसी की जरूरत पड़ती है, इसे ग्राफिक्स बोलते हैं, ग्राफिक्स कार्ड। तो ये सबसे महत्वपूर्ण ग्राफिक्स कार्ड होता है। एनवीडिया का सबसे अच्छा ग्राफिक्स कार्ड आता है और इसमें स्वयं का एक प्रोसेसर लगा होता है जिसे जीपीयू बोलते हैं। जीपीयू ग्राफिकल प्रोसेसिंग यूनिट, इसमें जीपीयू बोलते हैं इसके प्रोसेसर को। तो जीपीयू जो है ये भी इंटेल ही देती है, इसके प्रोसेसर को जीपी ग्राफिक्स को इंटेल ही जीपीयू देती है। और कोई भी कंपनी अगर प्रोसेस बना, ग्राफिक्स बना रही है तो अधिकांश संभावना है कि उसका जीपीयू जो है यानी कि इसका प्रोसेसर जो है वो इंटेल से ही लेती है। डेल डेल एक कंपनी है, ये डेल एक कंपनी है, ये यहूदी है। डेल बाल्मर की एक ये कंपनी है जो यहूदी है और ये कंप्यूटर के क्षेत्र में एक बहुत बड़ा नाम रखती है डेल। मेटा, मार्क जुकरबर्ग की कंपनी है मेटा, और मेटा ही है, अब फेसबुक का भी नाम मेटा ही है। तो मार्क जुकरबर्ग की जो कंपनी है मेटा, ये यहूदी है, मार्क जुकरबर्ग जो है यहूदी हैं। अधिकांश जो हम बता रहे हैं ये सब कंपनियां, अधिकांश कंपनियां अमेरिका में है, अमेरिका कैलिफोर्निया में, लेकिन अधिकांश कंपनियां के मालिक जो हैं यहूदी हैं और यहूदी स्वतः ही इजराइल के नागरिक होते हैं, इसलिए इजराइल की नागरिकता के अनुसार यहूदी कहीं भी हो स्वतः इजराइल का नागरिक होता है। तो इसलिए इंटरकनेक्शन बहुत तगड़ा है। ये फेसबुक है, फेसबुक आप जानते हैं पूरी दुनिया फेसबुक पर रहती है। ये फेसबुक है और फेसबुक भी किसका है? मेटा का है। ये व्हाट्सअप है, व्हाट्सअप भी मेटा का है। ये इंस्टाग्राम है, इंस्टाग्राम भी मेटा का, और ये मैसेंजर है, मैसेंजर भी मेटा का। यानी कि इस इन सब की पेरेंट्स कंपनी जो है मेटा ही है। और मेटा है मार्क, मार्क जकरबर्ग का, और मार्क जकरबर्ग एक यहूदी हैं। तो इस प्रकार से इजराइल के ही हुए। ये हैं सैम अल्टमैन, ये इनकी कंपनी है चैट जीपीटी। ये ओपन एआई का फैसिलिटी देती है। ओपन एआई आप सुने होंगे, चैट जीपीटी आजकल ज़्यादा चल रहा है, तो ओपन एआई चैट जीपीटी ये भी एक यहूदी हैं। ये सर्गी ब्रिन और लैरी पेज, ये गूगल इनकी कंपनी है, गूगल की कंपनी है सर्गी ब्रिन और लैरी पेज की। तो लैरी पेज जो है एक यहूदी ही है, इनकी कंपनी है गूगल। और गूगल से, गूगल का कौन सी है? गूगल प्ले। आप कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करेंगे या कोई एप्लीकेशन अपना बनवा के पब्लिश करेंगे तो उसे कहाँ पब्लिश करना पड़ेगा आपको? गूगल प्ले पर, जिसे प्ले स्टोर भी बोलते हैं। तो गूगल प्ले पर। और गूगल प्ले किसका है? गूगल का। गूगल किसका? लैरी पेज का। लैरी पेज क्या? यहूदी, और यहूदी हुए तो इजराइल के। तो इस प्रकार से अगर आप इस प्रकार से कोई बड़ा कंपनी, कोई बड़ा संगठन, कोई भी बड़ा देश इनसे पंगा नहीं लेता है, क्योंकि मान लीजिए कि सपोज करें कि अगर कोई बड़ी कंपनी है, उसका एप्लीकेशन है गूगल प्ले पर और उन्होंने पंगा ले लिया, यानी कि इजराइल के खिलाफ में गाजा को समर्थन दे दिया हजार करोड़ रुपए का, तो वो क्या करेगा, उनका एप्लीकेशन को ही इसमें से डिसमिस कर सकता है। कोई भी आप कोई भी प्रूफ मांग सकता है, ये हम नहीं है, ये नहीं है, कुछ भी मांग सकता है और मांग कर उसमें विलंब कर सकता है, टर्मिनेट कर सकता है, किसी आधार पर कर सकता है। तो यह उसकी रेटिंग गिरा सकता है, डाउनलोड्स गिरा सकता है। उसकी रेटिंग पता चला कि 4.5 चल रही है, 3.5 कर दिया रेटिंग, तो रेटिंग गिरा सकता है, कुछ भी कर सकता है। इसीलिए इनसे पंगा जल्दी कोई नहीं लेता। इसी प्रकार से गूगल की कंपनी है गूगल क्रोम। आपको कुछ भी सर्च करना है तो चाहे कंप्यूटर में सर्च करना हो, चाहे मोबाइल में सर्च करना हो, आप ज़्यादा संभावना है 90% केसेज में अगर कोई सर्च करने के लिए गूगल क्रोम ही खोलते हैं। कोई टेक्स्ट के रूप में अगर सर्च करना है तो गूगल क्रोम खोलते हैं, वीडियो के रूप में कुछ को सर्च करना है तो यूट्यूब खोलते हैं, और यूट्यूब भी, गूगल क्रोम भी गूगल का और यूट्यूब भी गूगल का, ये दोनों ही गूगल के हैं, तो इसलिए ये दोनों गूगल के हैं। गूगल लैरी पेज के, लैरी पेज यहूदी, यहूदी इजराइल के।
एड्स सबसे ज़्यादा डरती हैं कंपनियाँ गूगल एड्स से। गूगल एड्स, एड्स क्या एड मतलब एडवर्टाइजमेंट, प्रचार। ज़्यादा कोई उछलेगा कंपनी तो पता चलेगा कि उनका एड्स ही रोक देगा। आप आजकल के डिजिटल ज़माने में कहाँ प्रचार करेंगे अपना, डिजिटलाइजेशन, डिजिटल ज़माने में कहाँ प्रचार करेंगे? गूगल प्ले पर करेंगे, क्रोम पर करेंगे, यूट्यूब पर करेंगे, जीमेल पर करेंगे, यहीं पर करेंगे और कहाँ करेंगे? और सबका सब किसका है? गूगल का, गूगल लैरी पेज के, लैरी पेज यहूदी। तो इसलिए ये सब डरती हैं कंपनियां, बड़े संगठन, बड़ी कंपनियां, बड़े देश, ये सब इस वजह से डरते हैं। और भी कारण है, है जीमेल भी गूगल का है। अगर कोई आपको ऑफिशियली डाटा भेजना है किसी को तो आप कोई भी चीज़ तो आप जीमेल से, ईमेल से भेज सकते हैं। ईमेल जीमेल का, जीमेल गूगल का, ईमेल कर सकते हैं। आप किसी को, किसी को फ़ोन कर रहे हैं अथवा किसी को मैसेज कर रहे हैं, किसी को व्हाट्सएप कर रहे हैं तो उतना ऑफिशियल नहीं माना जाता है। लेकिन अब किसी को जीमेल कर दे रहे हैं, ईमेल कर दे रहे हैं तो उसको ऑफिशियल माना जाता है, क्योंकि कोर्ट भी इसको वैलिड मानता है। ईमेल को कोर्ट भी वैलिड मानता है, सरकार भी वैलिड मानती है। गूगल एंड्रॉयड, एंड्रॉयड भी गूगल का। एंड्रॉयड आप जितने भी मोबाइल चलाते हैं, सभी लोग मोबाइल चलाते हैं, और जितने भी मोबाइल चलते हैं लगभग 90% से ज़्यादा का चांसेज ये हैं कि उसमें एंड्रॉयड सिस्टम लगा होगा। ओएस मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम जो लगा होगा, उसको ऑपरेट करने वाला सिस्टम जो लगा होगा वो एंड्रॉयड लगा होगा, वो एंड्रॉयड पर चलता होगा। ऐसा नहीं सिर्फ एंड्रॉयड पर चलता, आईओएस पर भी चलता है। जैसे एप्पल का आईफोन, एप्पल का फ़ोन जो होता है वो आईओएस पर चलता है, उसमें ओएस आईओएस का होता है। लेकिन एप्पल कितने लोग यूज करते हैं? बहुत कम लोग यूज करते हैं, महंगा इतना होता है। तो अधिकांश फ़ोन में जो होते हैं एंड्रॉयड सिस्टम लगाते हैं, ओएस एंड्रॉयड का आता है, इनबिल्ट आता है। और ये किसका होता है? गूगल का होता है। गूगल लैरी पेज के, लैरी पेज यहूदी, यहूदी इजराइल के। ये अगर सपोज करें कोई कंपनी जो है कि इनसे, इनके विरोध में खड़ी हुई इजराइल के, तो क्या कर, जैसे सपोज इस पे ये एंड्रॉयड जो है गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम ये सब सपोर्ट करता है। मान लीजिए कि फ़ोन पे ने इजराइल के खिलाफ में, इजराइल के खिलाफ में गाजा को समर्थन दिया है, तो क्या करेगा? <coughs> फ़ोन पे को सपोर्ट करना ही बंद कर देगा। अपने एंड्रॉयड से फ़ोन को सपोर्ट, फ़ोन पे सपोर्ट करना ही बंद करेगा, तो आपके मोबाइल में फ़ोन पे काम ही नहीं करेगा। फ़ोन पे काम नहीं करेगा तो फ़ोन पे चलाए नहीं, या नहीं भी ऐसा करे, अगर, अगर ऐसा ना भी करे तो इसका प्रोसेसिंग अगर विलंब कर दे, मा-, मान लीजिए कि ये तीस सेकंड में प्रोसेसिंग करता है, बीस सेकंड में करता है, इसके प्रोसेसिंग को दो मिनट कर दे, पाँच मिनट तक कर दे, आप एक पेमेंट करें आपको पाँच मिनट लग जाए, अब पता चले कि ओटीपी आते आते तब तक गलत हो गया और दो चार बार पैसा फंस जाए। अब किसी का दो चार बार पैसा इस प्रकार से फंस जाएगा तो क्या करेगा, वो चलाएगा ही नहीं इसको, तो खुद स्वतः इंस्टॉल करने लग जाएगा, इसकी रेटिंग तुरंत गिर जाएगी। तो इसलिए एंड्रॉयड से पंगा सभी लोग नहीं लेते हैं, एंड्रॉयड गूगल का और गूगल लैरी पेज का, ये इसलिए दबदबा है यहूदियों का।
आप जो कोई भी चीज़ अगर सर्च करना है तो या तो वेबसाइट पर जाएंगे या तो एप्लीकेशन पर जाएंगे। कोई चीज़ अगर कभी कभी सर्च करना होता है तो वेबसाइट पर सर्च करते हैं। जिस चीज़ की रोज़ ज़रूरत होती है एक ही चीज़ की, उसे वेबसाइट पर उसके लिए एप्लीकेशन ले लिया जाता है, एप्लीकेशन इंस्टॉल किया जाता है। वेबसाइट पर जाएंगे तो गूगल पर सर्च करेंगे, क्रोम पर सर्च करेंगे, सब गूगल के हैं। इस पर जाएंगे तो एंड्रॉयड पर जाएंगे, मोबाइल पर अपना एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे तो प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे, एंड्रॉयड पर डाउनलोड करेंगे, तो ये सब किसका है? गूगल का है। इस पर एक है हिंडनबर्ग कंपनी है, नाथन एंडरसन, ये इजरायली नागरिक हैं, इजराइल के हैं नाथन एंडरसन, और इनकी कंपनी है हिंडनबर्ग। हिंडनबर्ग अपने क्षेत्र में इतना बड़ा दबदबा रखती है कि अगर किसी के खिलाफ जो है कि रिपोर्ट कर दे तो उसका शेयर गिर जाता है। इनकी अडानी ग्रुप के खिलाफ में इसने रिपोर्ट करा था, इकहत्तर परसेंट इसका शेयर डाउन हो गया था। ये दुनिया के पहले और दूसरे अमीर व्यक्ति के रूप में चल रहे थे, अचानक से टॉप ट्वेंटी के बाहर चले गए। इतने इसका दबदबा है हिंडनबर्ग की, अपनी रिपोर्ट जब प्रकाशित करता है तो। तो <clears throat> अगर कोई भी बड़ी कंपनी, बड़ा ग्रुप, बड़ा संस्थान अगर इनके खिलाफ में जाएगा तो क्या करेगा हिंडनबर्ग, कोई रिपोर्ट प्रकाशित कर देगा, इनके शेयर में वित्तीय अनियमितता है या कुछ भी ऐसा रिपोर्ट, निगेटिव रिपोर्ट प्रकाशित कर देगा, उनका शेयर धड़ाम से गिरेगा, जिस प्रकार से अडानी ग्रुप का गिरा था। और ये तो एक ट्रेलर है हिंडनबर्ग, इसका बड़ा बाप है ब्लूमबर्ग। ब्लूमबर्ग ये तो कंपनी का शेयर गिरा सकती है। ब्लूमबर्ग जब रिपोर्ट छपती है तो दुनिया में तहलका मचता है। जब ब्लूमबर्ग का रिपोर्ट आता है तो दुनिया भर में तहलका मचता है, और ये किसी देश की जीडीपी को नीचे ऊपर कर सकती है, इतनी ये पावरफुल होती है, इसका इतना पावरफुल होता है ब्लूमबर्ग, ये किसकी किसी देश की जीडीपी को घटा बढ़ा घटा बढ़ा सकती है इसका रिपोर्ट। ये माइकल ब्लूमबर्ग की कंपनी है जो इजराइल है के हैं। इसलिए इन लोगों के खिलाफ कोई खड़ा नहीं हो रहा है, दुनिया चुपचाप मूक दर्शक बन के देख रही है। और एकल एक कंपनी है लारी एलिसन की, लारी एलिसन की कंपनी है ओरेकल, ये क्लाउड ऐप बनाती है। क्लाउड ऐप का मतलब कि जो बहुत बड़े बड़े ऐप होते हैं जिसमें लोड बहुत ज़्यादा होता है, जैसे आईआरसीटीसी। आईआरसीटीसी जो ट्रेन बुकिंग के लिए एप्लीकेशन होता है, आप भी बुकिंग बुक किए होंगे, तो आईआरसीटीसी जो है पूरे दे, देश भर के लोग उस पर उस पर एप्लीकेशन बुकिंग करते हैं और एक ही समय में करते हैं। जैसे करना हो ये तत्काल टिकट करना हो तो दस बजे और ग्यारह बजे होता है, तो उसके उसके लिए करना हो तो इस प्रकार से कहने का मतलब है कि इस पर इतना लोड होता है कि छोटे मोटे सॉफ्टवेयर तो जो टेक्निकल जानकार होते हैं वो बना लेते हैं, लेकिन इतने बड़े सॉफ्टवेयर जब बनाना हो तो सभी नहीं बना पाते हैं। तो एक कंपनी है ओरेकल कंपनी।
लैरी एलिसन की, एलिसन की जो यहूदी हैं, इनकी कंपनी है और इतने बड़े बड़े सॉफ्टवेयर यहीं बनाते हैं, जैसे व्हाट्सअप हो, पूरी दुनिया के लोग चला रहे हैं व्हाट्सअप, तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक इस पर। मैसेंजर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है, कोई बैंकिंग सॉफ्टवेयर हो उस पर बहुत ज़्यादा से ट्रैफिक है। पेटीएम पूरी दुनिया में चल रहा है, बहुत ज़्यादा इस पर भी ट्रैफिक है। या ओयो होटल कंट्रोल करती है जो, तो इस प्रकार के जो एप्लीकेशन जो जिस पर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होता है, हाई पावरफुल होते हैं, उनको डिजाइन और उनका विकास विकास कौन करती? ओरेकल कंपनी करती है। ये कहाँ की है? लैरी एलिसन की है, जो यहूदी हैं। तो इस प्रकार से यहूदियों का दबदबा है डिजिटल क्षेत्र में। और न केवल ये सिर्फ डिजिटल क्षेत्र में, इसी क्षेत्र में नहीं, फैशन और डिजाइनिंग के क्षेत्र में भी है। जैसे पोलो, पोलो एक कंपनी है, आप कहीं भी फैशन डिजाइनिंग के लिए जो कुछ भी शर्ट वर्ट इत्यादि खरीदने जाएंगे तो पोलो का एक बहुत बड़ा नाम है। पोलो का आप लेंगे तो महंगा मिलता है आपको, यानी कि बहुत बड़ा एक नाम इस क्षेत्र में पोलो का भी है। इसी प्रकार से है हयात रेजेंसी। हयात, हयात जो है ये भी एक यहूदी की है हयात। इसके होटल बहुत ज़्यादा होते हैं और प्रीमियम लोकेशन पर होते हैं। पूरी दुनिया में इसके होटल हैं, लगभग पूरी दुनिया के लगभग सभी बड़े देश में इसके होटल हैं हयात के। और ये प्रीमियम लोकेशन पर, जैसे एयरपोर्ट के जस्ट पास में या बड़े बड़े स्टेशन, रेलवे स्टेशन के जस्ट पास में ऐसे लोकेशन होते हैं, प्रीमियम लोकेशन होते हैं। इतने हाई हाईली होते हैं ये कि आम आदमी इसको सफ़र ही नहीं कर पाता, इतने बड़े बड़े ये होटल हैं। इसमें प्रधानमंत्री और मंत्री लोग रह, रहते हैं। जब ये किसी देश में सबमिट उमिट होता है तो ये इसी प्रकार के होटल में उनको ठहराया जाता है, रुकाया जाता है। तो हयात रीजेंसी जो है कि पूरी दुनिया में बहुत फेमस है। तो इस प्रकार से इन लोगों का दबदबा है। पेगासस, पेगासस एक स्पाईवेयर है, मालवेयर है, स्पाईवेयर पेगासस। ये जो <clears throat> पेगासस है इजराइल की एक कंपनी है एनएसओ ग्रुप, इजराइल की कंपनी एनएसओ ग्रुप, और एनएसओ ग्रुप की ये एक पेगासस है। ये सॉफ्टवेयर जो है ये छोटा सा सॉफ्टवेयर होता है जो पहले तो क्या आता था, किसी के मोबाइल पर लिंक के रूप में आता है, जो ही लिंक पर आदमी क्लिक करता था अपने आप से इंस्टॉल हो जाता, ना परमिशन मांगता था ना कुछ। और अब तो इसका नया वर्जन जो है, नए वर्जन में वो भी नहीं होता, लिंक भी नहीं आता, अपने आप से इंस्टॉल हो जाता है। ये किसका है? इजराइल का, यहूदी का। एंड्रॉइड, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट सब किसका? यहूदी का। चाहेंगे तो किसी पर पेगासस छोड़ देंगे, ये खुफिया जासूसी पूरा चुरा लेगा, पूरे मोबाइल की पूरा सिस्टम को, जो क्या कर रहे हैं उसमें, क्या नहीं कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, कुछ भी जो कुछ भी है उसमें पूरी जानकारी चुरा लेगा पेगासस। पाकिस्तान के नल्ला, पाकिस्तान के इमरान खान जो प्रधानमंत्री हैं, उनने पेगासस छोड़ दिया था, उनने पेगासस जो पूरा पाकिस्तान में हाथ हल्का मच गया था। तो इस प्रकार के इनका दबदबा है। इनकी सबसे दुनिया की सबसे खुफिया एजेंसी है मोसाद, दुनिया की सबसे पावरफुल खुफिया एजेंसी है मोसाद, ये इजराइल की खुफिया एजेंसी है।
ये इतनी खुफिया एजेंसी है कि आप इजराइल नागरिक को दुनिया में कहीं भी कहीं भी प्रताड़ित करके देख लीजिए और आप कहीं भी पताल में चले जाइए, पताल में से ढूंढ के लाती है। और इसका टैगलाइन भी यही है कि हम पताल से ढूंढते हैं। तो इसने ऑपरेशन रे, रेड ऑफ गार्ड, ये म्यूनिख हत्याकांड में ऑपरेशन रेड ऑफ गार्ड चलाया था। ये म्यूनिख हत्याकांड क्या है और ये सब क्या है, मोसाद क्या है, ये अलग टॉपिक का विषय है, इसके बारे में डिटेल्स, फुल डिटेल्स वीडियो बनाएंगे। तो अभी फिलहाल ये जान ले कि म्यूनिख हत्याकांड में operation red of guard, Uganda में ऑपरेशन थंडरबोल्ट और दुबई में छिपे महमूद अल महमूद की हत्या इत्यादि को ऑपरेशन को इसी ने अंजाम दिया है, जो बहुत खतरनाक ऑपरेशन थे। तो इसी प्रकार की बहुत खुफिया, पावरफुल खुफिया एजेंसी है। आयरन डोम सिस्टम, आयरन डोम सिस्टम जो है यहूदियों का आयरन डोम सिस्टम है, जिसके बारे में पूरी दुनिया को पता है। आप कोई भी शत्रु देश मिसाइल मार दे, रैकेट मार दे, कुछ भी मार दे, तुरंत इसका जो है रडार सिस्टम तुरंत पकड़ लेता है। और रडार सिस्टम जो ही पकड़ लेता है, ऑटोमेटिक यहाँ से लॉन्च हो जाता है अन्य रडार इसके खिलाफ में, और उसको मारकर हवा में ही उड़ा देता है। इस प्रकार का आयरन डोम सिस्टम है। इसके बारे में भी कैसे ये काम करता है अलग से वीडियो बनाएंगे। फिलहाल आप ये जाने कि आयरन डोम सिस्टम बहुत बड़ा पावरफुल, दुनिया में सबसे बड़ा पावरफुल यहूदियों के पास है, इजराइल के पास है सिस्टम, डिफेंस सिस्टम है, जिसका नाम है आयरन डोम सिस्टम। दरअसल इनकी छोटा देश भी है, इनका देश भी छोटा है, तो इसलिए ये पूरे देश पर नज़र रख लेता है। कई सिस्टम है, ये सब आयरन डोम सिस्टम जो है, छोटा सा देश है तो पूरे देश पर नज़र रख लेते हैं। इनकी जनसंख्या कम है, लगभग संतानवे लाख जनसंख्या है इनकी, और जनसंख्या कम है तो सभी लोगों को, सभी लोग नागरिकों को दो साल का ही आर्मी की ट्रेनिंग देते हैं, यानी कि ट्रेनिंग देकर ट्रेंड कर देते हैं, बिल्कुल सभी लोगों को ट्रेंड कर देते हैं। इनकी साक्षरता अच्छी है, साक्षरता बानवे परसेंट है, तो सभी लोग पढ़े लिखे हैं, तो किसी चीज़ को समझते हैं। जैसे जैसे कि ये रडार सिस्टम, किसी देश ने मिसाइल मारा, उसका रडार सिस्टम तुरंत पकड़ लिया रडार सिस्टम और तुरंत लॉन्च कर दिया, अपना लॉन्चर से लॉन्च किया, और लॉन्च किया तथा सायरन बजा दिया, पूरे देश में सायरन बजेगा। आपातकाल का पूरे चारों तरफ जो है कि सिस्टम लगा हुआ है, बैंकर्स बैंकर्स लगे हुए, उसमें आदमी घुस जाएगा। लेकिन हमारे देश में अगर ऐसा हो कि अगर कोई सिस्टम सायरन बजा दे पूरे देश में, तो बूढ़े लोग दौड़ के लाठी लेके चलेंगे, अबे ससुरा कौन है थाली पीट रहा है, <laughs> दौड़ा लेंगे लाठी लेकर। तो इस प्रकार से ये साक्षरता भी इन लोगों की अच्छी है। अमेरिका क्यों खड़ा है फिर? ये जितनी भी हमने जितनी भी हमने कंपनियां बताया जो पूरी दुनिया पर राज कर रहे हैं, पूरी दुनिया को जकड़ के रखी हैं ये कंपनियां, ये सारी कंपनियां नहीं तो अधिकांश कंपनियां तो कम से कम अमेरिका में है, अमेरिका कैलिफोर्निया में है।
लेकिन वो यहूदियों के पास है, उनके मालिक यहूदी हैं और यहूदी इजराइल के नागरिक ऑटोमेटिक होते हैं। लेकिन फिर भी अमेरिका इसलिए शांत है, इसलिए अमेरिका शांत है क्योंकि यहूदियों के अंडर में है। यहूदी पार अमेरिका में छिहत्तर लाख लोग, लगभग अमेरिका के जनसंख्या का 2.4 परसेंट लोग यहूदी रहते हैं। तो एक बड़े बड़े, बहुत बड़े पावर रखते हैं ये, और ये सामान्य यहूदी नहीं रहते हैं, ये बहुत बड़े पावरफुल हैं। कोई गूगल का मालिक है तो कोई यूट्यूब का मालिक है, इतने बड़े बड़े पावरफुल यहूदी लोग रहते हैं यहाँ पर। और ये अमेरिका की जो है कि राजनीतिक व्यवस्था को पलट देने की क्षमता रखते हैं इतने यहूदी, ये यहूदी। आप अगर ये कंपनियां किसी के खिलाफ हो गई तो वो किसी भी चुनाव प्रचार हरा सकती है, कोई भी चुनाव प्रचार हरा सकती है, क्योंकि आजकल डिजिटल जमाना है। प्रचार कहाँ करेंगे? यूट्यूब पर, गूगल पर, क्रोम पर, प्ले स्टोर पर इत्यादि जो भी सोशल मीडिया ऐप्स हैं, सोशल मीडिया जहाँ है उसी प्रचार करेंगे। और लगभग सारी सोशल मीडिया, मेटा सटा को लेकर सारी सोशल मीडिया यहूदियों के कब्जे में है। तो इसलिए डेमोक्रेटिक पार्टी, जिस पार्टी से जो बाइडन है, और रिपब्लिकन पार्टी जिस पार्टी जिस पार्टी से डोनाल्ड ट्रंप है, दोनों लोग शांत हैं, लगभग दोनों लोग शांत हैं। और ये दो कोई खुल के विरोध नहीं कर रहा है इजराइल का, और नहीं कर पाएगा, क्योंकि अगले साल ही चुनाव है। जिसके खिलाफ में हो, हो गए इजराइल, जिसके खिलाफ में हो गया उसके खिलाफ में यहूदी हो जाएंगे, और यहूदी जिसके खिलाफ में हो गए तो उनका सत्ता से हटना तय है। उन्नीस सौ सैंतालीस में, छियालीस में ये देश ऐसा था, ये पूरे palestine है, हरा वाला palestine है, ये सफ़ेद सफ़ेद वाला इजराइल है। इतना कम इजराइल थे, शरणार्थी के रूप में थे। उन्नीस सौ सैंतालीस में पार्टीशन कराया अंग्रेजों ने, और उन्नीस सौ सैंतालीस में पार्टीशन हुआ, और ये इजराइल सफ़ेद वाला इजराइल हो गया, हरा वाला। देखिए इन लोगों की चाल देखिए किस प्रकार से पार्टीशन कराए। पार्टीशन को इस प्रकार से कराता है, पार्टीशन कराते इधर इजराइल दे के दे दिए होते, इधर palestine दे दिया, अथवा इधर इधर ही दे दिए, किसी एक साइड दिए होते तो आज ये स्थिति नहीं होती। तो एक साइड नहीं देकर कई टुकड़ों में बांट दिया, इनको भी इनको भी कई टुकड़ों में बांट दिया। जिस प्रकार से हम लोगों को अंग्रेजों ने कई टुकड़ों में बांटे थे। तो फ़लस्तीन का दर्द यही है, हम लोगों को भी अंग्रेजों ने दर्द देकर गया, कई टुकड़ों में बांट कर गया। पाकिस्तान को बांटना ही था तो एक साइड से नहीं बांटा, इधर पश्चिमी पाकिस्तान कर दिया, इधर पूर्वी पाकिस्तान कर दिया, तो इस प्रकार से बांट दिया। इधर हैदराबाद को ऐसे छोड़ दिया, कश्मीर को ऐसे छोड़ दिया, यानी कि समस्याएं पैदा करके चले गए। उसी प्रकार से फिलिस्तीन में भी सैंतालीस में समस्याएं पैदा करें, जिसका दंश आज फिलिस्तीन को झेलना पड़ रहा है। और सड़सठ में इजराइल कब्जा करके इतना हो गया। इस समय की हालत यह है कि इजराइल इतना हो गया है, palestine केवल यहीं रह गया है। इसी यही Gaza strip है। और जो वार चल रहा है महीनों भर से, इसमें ज़्यादा संभावना है कि अब इसको तो ख़त्म ही लगभग कर देगा, या नहीं भी करेगा तो थोड़ा बहुत ही बचेगा, अधिकांश चीज़ों को ख़त्म कर देगा, अगली बार से ख़त्म कर हो जाएगा खेला। इसको डायरेक्ट सबके सामने मांग मारता है, आतंकवादी बताता है, और आतंकवादी बताकर सबके सामने मारता है। इन्हें धीरे धीरे मारता है, इन्हें धीरे धीरे मारता है और धीरे धीरे मारता है, किसी को पता भी नहीं चलता। पता कैसे चलेगा? पूरी सोशल मीडिया इनके कब्जे में है तो पता कैसे चलेगा? तो इनका दंश अंग्रेजों का हम लोग झेल चुके हैं। साम्राज्यवाद की एक अलग इस समय चल रहा है फैशन, जो साम्राज्यवाद के लिए सब प्रेरित हैं, सब एक दूसरे पर प्रहार कर रहे हैं। लेकिन साम्राज्य अन्य दुनिया के देशों को भी, बड़े बड़े देशों को भी सोचना चाहिए कि साम्राज्य के, साम्राज्यवाद के चक्कर में इतना न गिर जाएं कि बच्चों को पहचानना भूले। इसने लाशों की मंडी लगा दिया है। आप देखिए, देखिए दृश्य देश देखकर दिल दहल जाएगा। ये देखिए, ये बच्चा है, ये बच्चा है, इस बच्चे की क्या गलती रही होगी? इसने तो अभी पूरी दुनिया ही नहीं देखा होगा अच्छे ढंग से, इसको मार दिया गया। ऐसे कितने बच्चे को मार दिया गया? लगभग तेरह हजार से अधिक लाशें गिरा दिया है इसने। छत्तीस हजार, बत्तीस हजार से अधिक लोगों को घायल हुए हुए हैं जिनको पानी नहीं मिल रहा है। तो इस प्रकार से इसका इसने आतंकवाद फैलाया हुआ। ये और बता रहा है आतंकवाद, ये आतंकवाद बता रहा है। आतंकवाद अलगाववाद से तो हम लोग भी प्रभावित हैं। हमारे यहाँ रोज आतंकवाद प्रवेश करते हैं कश्मीर में, लेकिन हम लोग तो ऐसा नहीं करते। अलगाववाद के लिए कहीं खालिस्तान की मांग मांग हो रही है अलग से, कहीं बोडोलैंड की मांग हो रही है, पूर्वोत्तर अलग होने की मांग कर, तो इसी प्रकार से अलगाववाद और आतंकवाद से हम लोग भी प्रभावित हैं। लेकिन हम लोग कभी ऐसा नहीं करते, किसी के पास किसी के साथ जो है कि इस प्रकार का जर्जर अन्याय तो नहीं करते। कम से कम हम लोग साइंस जब पढ़ते हैं तो साइंस पढ़ते हैं तो देखते हैं कि सबसे भारी पदार्थ ओस्मियम होता है, ओस्मियम। लेकिन मानवता के लिए सबसे भारी पदार्थ यह है कि किसी पिता के हाथों में उसके बच्चे की लाश हो, ये मानवता के लिए सबसे भारी पदार्थ होता है। ये कर रहा है। साम्राज्यवाद के चक्कर में सभी लोग गिर गए। ये हम लोग अंग्रेजों के कृत्य को भूले नहीं हैं। ये जलियांवाला बाग हत्याकांड उन्नीस सौ उन्नीस का है। क्या गलती थी? जलियांवाला बाग हत्याकांड में तो लोग शांतिपूर्वक खुशियां मना रहे थे, अपना विचार करने के लिए आए थे और बैसाखी का दिन था, सभी लोग निहत्थे थे। निहत्थे लोगों पर गोलियां चलवा के और इसने कुएं में सबको गिरा के मार के गोलियां गोलियों से भून करके हजारों लोगों की जब हत्या किया तो क्या गलती, किसी की कोई गलती नहीं थी। तो इसके दंश को हम लोग झेल चुके हैं। लोग बोलते हैं ना कि हमारी भी ऐसी गति होती, हम लोगों की ऐसी गति करके ये लोग गए हैं, होती नहीं कर गए हैं। ये उन्नीस सौ तिरालीस का, उन्नीस सौ तिरालीस में जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था उस समय के ये बंगाल में अकाल की तस्वीर है। उसमें बंगाल में अकाल पड़ा था, लोग भूखे मर रहे थे। आप देख सकते हैं सबकी हड्डियां आप गिन सकते हैं, दो सौ छह की दो सौ छह हड्डियां आप गिन सकते हैं, बिना कंकाल देखे गिन सकते हैं। इतने लोग भूखे हैं कि सिर्फ उनके उनके शरीर में कोई मांस बचा ही नहीं है, सिर्फ हड्डियां ही बची है, इतने भूखे हैं। इन लोगों और ऐसे इस बंगाल में उन्नीस सौ तिरालीस में सब अनाज जो है कि सैनिकों को, ब्रिटेन के सैनिकों को, अंग्रेजों के सैनिकों को जा रहा था खाने के लिए, और बंगाल में लोग भूखे मर रहे थे। यहाँ पर लगभग 40 लाख लोग भूख से मर गए, 40 लाख उस समय उन्नीस सौ तिरालीस में, उस समय 40 लाख लोग मरे भूख से बंगाल में। तो और जब ब्रिटेन के प्रधानमंत्री को लेटर लिखा गया तो उसने जवाब दिया कि गांधी क्यों नहीं मर रहा है, गांधी को ही मरना चाहिए और अन्य नेता क्यों नहीं मर रहे हैं, सबको मरना चाहिए। तो इस प्रकार का दंश ये लोग किए हैं, हम लोगों के साथ भी किए हैं। जो आज palestine झेल रहा है, हम लोग पहले ही झेल चुके हैं। कभी आया था वास्को डिगामा, डिजिटल रूप में कभी आया था वास्को डिगामा, उसके बाद अंग्रेज आने लगे और अंग्रेज का भी हम लोगों पर गुलाम बनाए थे। आज फिजिकल रूप में, आज डिजिटली रूप में गुलाम बनाए हैं। सब कुछ चारों तरफ से डिजिटल उन्हीं का है, तो आज डिजिटल रूप में गुलाम बनाए हैं। ये तस्वीर एआई से ली गई है, लेकिन इस तस्वीर को जरा विचार करिए कि क्या ये सही नहीं होगा। इस समय जब पूरी दुनिया मूक दर्शक बन के देख रही है, भले ही कुछ नहीं कर पा रही है, लेकिन देख तो रही है, कम से कम डिजिटल का जमाना है, देख रही है कि filistin का क्या हाल हो रहा है। उस समय तो कोई देखने वाला भी नहीं था, अंग्रेजों को कोई रोकने वाला भी नहीं था। उस समय ये एआई का चित्र का सही लगता है, जिसको चाहे उसको गोली मार दें, जिसको चाहे उसका रेप कर दें, कुछ भी कर दें, इनको कोई रोकने वाला नहीं था। तो ये लोग अत्याचार ऐसा ही है, ये लोग अत्याचार किए हम लोगों के साथ किए हैं, दंश हम लोगों ने झेला है जो आज palestine झेल रहा है। लास्ट में यही है, अपने हिंद के लिए, जय हिंद के लिए, अपने हिंदुस्तान के लिए ये तीनों सेनाओं जो सामने खड़े हैं, जो भारत माता के लिए दिन रात एक करके अपनी जान को खतरे में, जोखिम में डालकर जो है लड़ते हैं, उनको धन्यवाद देते हैं हम लोग। और विशेष रूप से ये किसानों को न भूलें, किसानों को धन्यवाद देना जरूरी है, क्योंकि भारत की आत्मा आज भी गांव में बसती है और आज भी किसान ही भारत की आत्मा है। भले ही जीडीपी में योगदान सर्वाधिक सर्विस सेक्टर का है, लेकिन आज ही भारत की आत्मा किसान ही है। Video अगर पसंद आया है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।